govind singh dotasara ने अंग्रेजी मीडियम स्कूलों को हिंदी मीडियम स्कूल में बदलने की बात पर कहा कि अगर ऐसा किया गया तो वह सरकार की ईंट से ईंट बजा देंगे। उन्होंने चेतावनी देते हुए कहा कि अगर अंग्रेजी मीडियम के स्कूलों को फिर से हिंदी मीडियम बनाया गया तो आम मजदूर किसान सड़क पर उतरेगा। उन्होंने सवाल किया कि बीजेपी नेताओं के बच्चे कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ते हैं और गरीब के बच्चों को अंग्रेजी शिक्षा भी नहीं मिलनी चाहिए क्या? यह बीजेपी की सोच है। बता दें कि हाल ही में अंग्रेजी मीडियम स्कूल में एडमिशन की प्रक्रिया को आगे बढ़ा दिया गया था। वहीं अब कुछ जिलों में अंग्रेजी मीडियम स्कूलों के लिए एडमिशन की प्रक्रिया शुरू की गई है। हालांकि इस पर राजनीति काफी तेज हो गई है। बताया जा रहा है कि राजस्थान की नई भजनलाल सरकार अंग्रेजी मीडियम स्कूलों को फिर से हिंदी मीडियम स्कूल में बदलने की प्रक्रिया पर काम कर रही है। हालांकि इस पर आधिकारिक ऐलान नहीं किया गया है। आपको बता दें कि अंग्रेजी मीडियम स्कूल की शुरुआत पूर्व में कांग्रेस की गहलोत सरकार ने शुरू की थी, लेकिन माना जा रहा है कि जैसे कि पूर्व की गहलोत सरकार के कई फैसलों को भजनलाल सरकार ने बदल दिया है, इसे भी बदला जा सकता है। पूरे देश में लोकसभा चुनाव 2024 के नतीजे 4 जून को जारी किए जाएंगे। इसके बाद चुनाव खत्म होते ही राजस्थान में विधानसभा सत्र शुरू होगा। इस विधानसभा सत्र में कांग्रेस सरकार को सड़क से सदन तक घेरने की योजना बनाई गई है। डोटासरा ने भजनलाल सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि पूरे प्रदेश में कानून व्यवस्था के हालात बेहद खराब हैं। आए दिन महिलाओं के साथ अपराध की घटनाएं बढ़ रही हैं और हमारी सरकार की तुलना में आज अपराध डेट कई गुना बढ़ चुका है और इसका खामियाजा इन लोकसभा चुनावों में भाजपा को घाटा पड़ेगा। हम प्रदेश में भाजपा से ज्यादा सीटें जीत कर आ रहे हैं।